सो हेलो गाइस, कैसे हैं? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो गाइस आज का ये video आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के इस video से गाइस आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। आज का ये video बिना स्किप के शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिए। जैसा कि गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं, मेरे पास एक फ़ोन रिपेयर होने के लिए आया हुआ है और इस फ़ोन के अंदर गाइस fake charging बना हुआ है, charging स्टोर नहीं हो रही। तो आज हम step by step check करेंगे कि इस फ़ोन के अंदर क्या फॉल्ट है और उसके बाद इस फ़ोन को रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। तो गाइस video को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिए। इस video से गाइस आपको काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को मिलेंगी। तो जैसा कि गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये बोर्ड है इसका, तो इस पर थोड़ा काम भी हुआ है। चलिए मैं इसका जो बैक का जो पतरा है वो भी निकाल के आपको दिखा दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे इसके अंदर पी एम छः सौ साठ लगा हुआ है, तो इस पर भी शीट वगैरह दिया है या फिर चेंज किया है क्या है पता नहीं, लेकिन जो भी चीज़ें हैं उनको गाइज हम step by step check करेंगे और उसके बाद रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए गाइज मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि फ़ोन fake charging पे कैसे बना हुआ है। charging पे इसको कनेक्ट करने के बाद गाइज ये charging शो करता है, लेकिन charging स्टोर नहीं हो पाती, कोई भी एम्पेयर ये यूएसबी चार्जर पे कंज्यूम नहीं करता। तो देखिए अभी मैंने इसके अंदर बैटरी लगा दिया है। अभी देखिए ये यूएसबी चार्जर पे मैंने एक ऑलरेडी फ़ोन लगा के रखा हुआ है जिसका एम्पियर आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ये ये जो फ़ोन है इसको मैं ये यहाँ पे कनेक्ट करूँगा और इसका जो एम्पियर है वो आप देखना कितना एम्पियर कंज्यूम कर रहा है। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे फ़ोन को चार्जर से कनेक्ट किया, यहाँ पे charging का लोगो आ गया है, ये देखिए। लेकिन यूएसबी चार्जर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी एम्पियर कंज्यूम नहीं करा, बिल्कुल जीरो जीरो एम्पियर। देखिए इस तरीके से इसके अंदर charging का लोगो आ जाता है और ना तो बैटरी इसकी स्टोर हो पाती है ना ये कोई एम्पियर कंज्यूम करता है। तो ये जो प्रॉब्लम है ये इसके अंदर बनी हुई है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। ये देखिए यूएसबी चार्जर पे कोई भी एम्पियर ये कंज्यूम नहीं कर रहा। तो step by step हमें इस फ़ोन को चेक करना पड़ेगा कि इसके अंदर क्या फॉल्ट बना हुआ है और उसके बाद हम इसको रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। देखिए गाइज ऐसी कंडीशन में कई बार बैटरी भी ख़राब होता है, तो बैटरी ऑलरेडी चेंज करके देख लिया गया है, बैटरी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम है इसके मदरबोर्ड के अंदर, तो जो भी चीज़ें हैं उनको हमें चेक करना पड़ेगा। तो चलिए गाइज फटाफट से अपन इसको चेक करते हैं और उसके बाद देखते हैं कि फ़ोन के अंदर क्या फॉल्ट आया हुआ है। इसके अंदर गाइज हमें जी आर वैल्यू भी नोट करनी पड़ेगी, वोल्टेज भी चेक करना पड़ेगा और उसके बाद गाइज हम एक डिसीजन ले गए कि इसके अंदर प्रॉब्लम कहाँ पर है। तो गाइज़ आपने अभी तक video को लाइक नहीं किया तो फटाफट से video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी कोई video डालें तो उसका नोटिफिकेशन गाइज़ आपको यहाँ पे कंटिन्यू मिलता रहे। तो चलिए गाइज़ मैं एक बार आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि बोर्ड में कहाँ कहाँ पे क्या काम हुआ है। देखिए ये हमारा इसका बैटरी कनेक्टर है, आपको दिखाई दे रहा है ये बैटरी कनेक्टर इसका, तो अपन यहाँ पर भी चेक करेंगे। और ये इसका over voltage protection O V P I C यहाँ पे लगा हुआ है, charging का ओ वी पी आई सी। तो चलिए एक बार गाइज हम इसकी शॉर्टिंग पहले चेक कर ले रहे हैं कि फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग है या फिर नहीं है। कई बार जीरो जीरो एम्पियर लेने की कंडीशन में फ़ोन में शॉर्टिंग भी रहता है, तो एक बार अपन यहाँ पे इसकी शॉर्टिंग चेक कर ले रहे हैं। तो बैटरी कनेक्टर पे इस साइड पे अगर चेक करें तो 480 की रीडिंग आ रही है, 250 से 600 आना चाहिए, ओके कंडीशन है। और इस साइड में देखें तो यहाँ पे देखिएगा चौदह सौ के आसपास रीडिंग आ रही है, इसका मतलब यहाँ पर भी शॉर्टिंग नहीं है। ओ एल या फिर यहाँ पे एक हज़ार प्लस रीडिंग आनी चाहिए, वो भी ओके है। तो आईडी और थर्म का जीआर भी अपन यहाँ पे एक बार चेक कर ले रहे हैं कि आईडी और थर्म का जीआर क्या आ रहा है। तो देखिए आईडी और थर्म का जीआर भी यहाँ पे गाइज ओके कंडीशन में आ रहा है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना तो लाइन ओपन है ना फिर जीआर अप डाउन हुआ है, ओके कंडीशन में यहाँ पे जीआर हमें देखने को मिल रहा है। चलिए एक बार अपन वी बस की जो लाइन है उसका जीआर चेक कर ले रहे हैं। ये इसकी वी बस की लाइन है तो इसका भी जीआर चेक कर ले रहे हैं। और वोल्टेज प्रोटेक्शन की आईसी लगी हुई, यहाँ पे डिवाइडेड सर्किट बना हुआ है ओवर, ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन की आईसी के पास। तो यहाँ पे देख सकते हैं 500 के आसपास जीआर देखने को मिल रहा है। तो वी बस की लाइन पे इतना ही जीआर मिलना चाहिए जो कि ओके कंडीशन में है। मुझे नहीं लग रहा कि इसके अंदर शॉर्टिंग वगैरह है या फिर नहीं है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइज जीआर मुझे ओके कंडीशन में यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। शॉर्टिंग वगैरह तो इसमें नहीं है और ना इसका जीआर जो वैल्यू है वो डाउन हुआ है ना अप हुआ है, तो ये तो ओके कंडीशन में है। और इधर इसका ई एन है ओ वी पी और वोल्टेज प्रोटेक्शन की जो आई सी है इसका ई एन यहाँ पे दिया गया है, तो ये भी ओके है। और यहाँ पे एक डिवाइडेड सर्किट बना हुआ है, तो इसके अंदर का जी आर एक बार चेक कर ले रहा हूँ। देखिए 500 के आसपास आ रहा है तो ठीक है। जी आर तो इसका मुझे ठीक कंडीशन में मिल रहा है। अब डी एम डी पी की जो लाइन है उसको भी चेक कर लेना, कई बार डी एम डी पी की जो लाइन है वो शॉर्ट नहीं होती आपस में, तो इसकी वजह से भी यहाँ पे fake charging रहता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं साढ़े तीन सौ के आसपास जी आर, साढ़े तीन सौ के आसपास जी आर, ठीक है। इक्वल जी आर यहाँ पे देखने को मिलना चाहिए गाइज, लगभग इक्वल आपको यहाँ पे जो जी आर वो देखने को मिलेगा। तो जी आर यहाँ पे ठीक ठाक कंडीशन में मुझे लग रहा है। और यहाँ पे गाइज कई बार क्या होता है कि डी एम डी पी की जो लाइन है वो कनेक्ट नहीं होती, तब भी जो फ़ोन है वो fake charging पे चला जाता है। तो जो भी चीज़ें उनको चेक करेंगे। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा यहाँ पे पी एम लगा हुआ है छः सौ साठ और यही charging ic इसका। तो यहाँ पे एक बार अपन वी पी एच का वोल्टेज भी चेक, सॉरी गाइज वी पी एच का जी आर भी चेक कर ले रहे हैं कि वी पी एच का जी आर कितना आ रहा है। देखिए इस साइड पे अगर मैं ठीक से चेक करता हूँ, इस, इस साइड ही करते हैं। देखिए अभी आप देखेंगे वी पी एच का जी आर साढ़े तीन सौ के आसपास मिल रहा है, तो ओके कंडीशन में यहाँ पे मिल रहा है। और इसके पास में बूट कैप लगा हुआ है तो इसका जी आर भी अपन चेक कर ले रहे हैं। देखिए एक साइड यहाँ पे वी पी एच का जी आर मिलेगा और दूसरी साइड आई सी से निकलने वाला जो जी आर है वो यहाँ पे मिलेगा। तो छः सौ छः का जी आर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो बूट कैप भी मुझे यहाँ पे ओके कंडीशन में लग रहा है, बूट कैप की जो वैल्यू है वो भी ठीक ठाक लग रही है। तो ऐसा कुछ फॉल्ट नहीं लग रहा कि बूट कैप से भी गई कई बार फ़ोन ऑटो charging पे आ जाता है, कई बार fake charging पे चला जाता है। तो बूट कैप को भी आपको चेक कर, चेक करना चाहिए। और वी पी एच की जो कॉयल होती है उसमें भी कई बार प्रॉब्लम रहता है। तो चलिए अपन एक बार फ़ोन को अंदर चार्जर को कनेक्ट करते हैं। चार्जर को कनेक्ट करने के बाद गाइज इसका जो वोल्टेज है उसको step by step check करते हैं, ठीक है। अभी हमने जी आर चेक किया, अभी जहाँ जहाँ हमने जी आर चेक किया वहाँ पर अपना वोल्टेज को भी एक बार चेक करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि इसके अंदर क्या फॉल्ट बना हुआ है। तो चलिए गाइज ये हमारी वी बस की लाइन है तो इस पर अपन फाइव वोल्टेज चेक कर ले रहे हैं। देखिए फाइव पॉइंट वन वोल्टेज यहाँ पे इंटर कर रहा है, मतलब नीचे का सैप बोर्ड और फ्लेक्स पत्ता ओके है, ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। अब देखिए गाइज यहाँ पे ये O V P over voltage protection की जो आईसी लगी हुई है, ये वोल्टेज इसको पार करके आगे जा रहा है। मैन जो पीएम यहाँ पे लगा हुआ है charging ic इसमें, तो देखिए ये वाली जो कॉइल है इन पे वोल्टेज मिल रहा है, इसका मतलब कि ये जो आईसी है ये ओके कंडीशन में, आईसी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। यहाँ पे वोल्टेज डिवाइडेड सर्किट बना हुआ है, तो इसके ऊपर भी मैं देख ले देख लेता हूँ एक बार वोल्टेज। देखिए पाँच वोल्टेज यहाँ पे इंटर कर रहा है और आउट में अगर आप देखेंगे तो zero point five voltage IC के अंदर फिर से एंटर कर रहा है, ठीक है। तो वोल्टेज डिवाइडेड सर्किट बिल्कुल ओके है। अगर वोल्टेज डिवाइडेड सर्किट के बारे में आपको पता नहीं है तो चैनल पर video पड़ा हुआ है, उसको एक बार आप ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए गाइज अपन यहाँ पे इसका वोल्टेज है उसको चेक कर ले रहे हैं। We bat पे यहाँ पे कोई भी वोल्टेज देखने को नहीं मिल रहा, ठीक है, ओके कंडीशन में बैटरी लगाने के बाद यहाँ पे वोल्टेज बनता है तो कोई बात नहीं। अगर आईडी और थर्म पे अगर यहाँ पे वोल्टेज मैं चेक कर पा रहा हूँ तो देखिए गाइज एक प्रॉब्लम तो हमें यहाँ पे मिल गई है। आईडी और थर्म पे कोई भी वोल्टेज यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। आईडी और थर्म पे कोई वोल्टेज यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा, वो यहाँ पे मिलना चाहिए था, तो एक प्रॉब्लम तो हमें यहाँ पे मिल चुकी है। चलिए कोई बात नहीं, एक बार अपन यहाँ पे इसका जो वी पी एच की लाइन है उस पर भी जी आर चेक कर लेंगे और जो बूट कैप है उस पर भी एक बार वोल्टेज चेक करेंगे कि बूट कैप पे वोल्टेज है या फिर नहीं है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा वी पी एच की कॉयल लगी हुई है, तो इस पर एक बार मैं यहाँ पे चेक कर ले रहा हूँ। देखिए यहाँ पे वोल्टेज है वो काफ़ी ड्रॉप हुआ है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। पूरा यहाँ पे जो वोल्टेज बनना चाहिए वो नहीं बन रहा। तो खैर अपन यहाँ पे इसके अंदर बैटरी भी लगा दे रहे हैं साथ में। बैटरी लगाने के बाद अपन चेक करते हैं, ठीक है। बैटरी और चार्जर दोनों लगा के आपको चेक करना चाहिए, कई बार गाइज ऐसा भी होता है, ठीक है। तो अपन यहाँ पे चार्जर लगा दे रहे हैं, ये मैंने चार्जर लगा दिया। अब अपन यहाँ पे इसमें चेक करेंगे कि कितना वी पी एच बन रहा है, ठीक है। अभी फटाफट से चेक कर ले रहे हैं। तो video को लाइक नहीं किया तो फटाफट से गाइज video को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लो गाइज। तो चलिए फटाफट से मैं चेक कर ले रहा हूँ। देखिए ये हमारी coil three point five voltage okay condition, ठीक है, ये ठीक है। अभी अपन बूट बूट कैप पे चेक कर ले रहे हैं। बूट कैप पे अंदर की साइड में यहाँ पे वी पी एच का वोल्टेज मिलना चाहिए थ्री पॉइंट फाइव वोल्टेज, ठीक है। और आई सी साइड में यहाँ पे एट वोल्टेज मिलना चाहिए। एट वोल्टेज क्यों बोल रहा हूँ मैं, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए देखिए थ्री पॉइंट वन वोल्टेज यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे जीरो एट करके कुछ वोल्टेज आना चाहिए जो कि यहाँ पे नहीं आ रहा है, जिसको हम एट वोल्टेज के नाम से ही बोलते हैं, ठीक है। जीरो एट पॉइंट कुछ करके वोल्टेज आता है यहाँ पे, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं थ्री पॉइंट वन वोल्टेज आ रहा है, लेकिन ये वोल्टेज यहाँ पे ज़्यादा आ रहा है और ये वोल्टेज निकलता है गाइस आईसी से, ठीक है। डायरेक्ट यहाँ पे आईसी से निकलता है।
तो अभी गाइज ओवरऑल अगर देखा जाए तो ये जो वोल्टेज है यहाँ पे इतना नहीं बनना चाहिए था जो कि यहाँ पे बन रहा है, ठीक है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं इसकी जो पी एम छः सौ साठ लगा हुआ है उसमें प्रॉब्लम है, बाकी इसमें मुझे नहीं लग रहा है कि ओ बी पी की आई सी है उसमें प्रॉब्लम है या फिर क्या है, ठीक है। बी पी एस यहाँ पे ओके कंडीशन में बन रहा है और सब कुछ चीज़ें यहाँ पे अपने अच्छे से चेक किया है। तो गाइज ऐसी कंडीशन में हमें इसका जो ये आईसी है पी एम छः सौ साठ, इसको एक बार निकाल के रिप्लेस करके देखना चाहिए और उसके बाद अपन देखते हैं कि इस पर कितना वोल्टेज बनता है, ठीक है। जो भी चीज़ें हैं उनको गाइज मैं step by step आपको दिखाऊंगा, तो video के साथ आप शुरू से लेकर एंड तक बने रहिए गाइज। काफ़ी अच्छी जो चीज़ें हैं वो आपको हमारे इस video से और हमारे चैनल से आपको सीखने को मिलेंगी। तो गाइज़ अभी फटाफट से मैं आईसी निकाल रहा हूँ और आईसी निकालने के टाइम गाइज़ मैं एस एम डी यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि आठ सौ सत्तावन डी डब्ल्यू प्लस हीट मैंने यहाँ पे तीन सौ पचास तीन सौ साठ रखा है और एयर मैंने यहाँ पे टू पे करके रखा हुआ है। उसके बाद मैं इसकी जो आईसी है वो निकाल रहा हूँ, तो फटाफट से निकाल ले रहा हूँ। देखिए गाइज़ किसी ने हीट किया है या फिर चेंज किया है ये तो पता नहीं, लेकिन ऑलरेडी इस पर काम हुआ है, ठीक है। तो अभी हमने जो चीज़ें डायग्नोस की है उसके हिसाब से हमें काम करना चाहिए, ठीक है। पहले अपन यहाँ पे आईसी को निकाल के रिप्लेस करेंगे, उसके बाद बूट कैप पे भी वोल्टेज चेक करेंगे, आईडी और थंब पे भी वोल्टेज चेक करेंगे और देखते हैं कि इसके अंदर जो fake charging बना हुआ है वो अभी सोल्व हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो गाइज़ अगर आप डीप में सीखना चाहते हैं बिल्कुल फ्री में, तो सिर्फ और सिर्फ आप हमारे चैनल के साथ कनेक्ट हो जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। डेली आपको एक वीडियोस देखने को मिलेगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग, काफ़ी अच्छे जो वीडियोज़ हैं वो आपको हमारे चैनल पे मिलते रहेंगे और फ्री में कुछ ना कुछ आप हमेशा सीखते रहेंगे। तो चलिए गाइज फटाफट से मैं आईसी को मैं यहाँ पे निकाल दिया है और अभी मैं इसका जो पैड है उसको क्लीन कर रहा हूँ। देखिए गाइज आईसी को निकालने से लगाने तक का जो सफ़र है उसके बारे में अगर आपको नहीं पता कि कैसे आईसी निकालें, कैसे रिबॉल करें, कैसे क्लीन करें, कैसे वापस फिक्स करें, तो इस पर ऑलरेडी एक अच्छा video बना के रखा हुआ है जिसमें मैंने पूरा डिटेल में बताया है कि आईसी को आप कैसे निकाल सकते हैं, कौन कौन से टूलों की आपको आवश्यकता होगी और कैसे आप आईसी को फिक्स कर सकते हैं, कैसे आप रिवॉल्व कर सकते हैं। जो भी चीज़ें हैं गाइज वो कंप्लीट मैंने बता के रखी हुई हैं। तो उस video को अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो आप हमारी video के लिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पे वो video आपको मिल जाएगा। तो उस video को एक बार गाइज आप ज़रूर देख लेना। तो चलिए फटाफट से मैं इसको क्लीन करता हूँ, उसके बाद गाइज अपन आईसी रिप्लेस करते हैं और फिर देखते हैं जो भी चीज़ें हमने यहाँ पे चेक की उनको दोबारा से हम एक बार चेक करेंगे, ठीक है। तो गाइज़ अगर आपने अभी तक video को लाइक नहीं किया तो फिर से बोल रहा हूँ गाइज़ video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। और देखिए गाइज़ डिवाइडेड सर्किट वाला जो video है ना वो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो उस video को एक बार आप जरूर देख लेना, उस video को ज़रूर समझ लेना गाइज़, ठीक है। डिवाइडेड सर्किट वाला video काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मोबाइल लाइन के अंदर। मोबाइल का जो सर्किट होता है उसके अंदर काफ़ी जगह पे डिवाइडेड सर्किट बनाया जाता है। अगर डिवाइडेड सर्किट के बारे में आपको पता ही नहीं है, आप नहीं सीख सकते उसको, तो गाइज़ फिर मोबाइल रिपेयरिंग करना मतलब थोड़ा आपके लिए मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो डिवाइडेड सर्किट वाला video एक बार आपको ज़रूर देख लेना चाहिए गाइज़, काफ़ी इंपॉर्टेंट video है।
और ट्रेसिंग अगर आपको नहीं आती तो ट्रेसिंग पर भी हम मैंने काफ़ी सारे video बना के रखे हुए हैं, उनको भी अगर आपने नहीं देखा तो उनको भी आप जाके हमारे video की लिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पे आपको वो video देखने को मिल जाएंगे, तो उन video को भी एक बार आप ज़रूर देख लेना। वहाँ पर भी आपको काफ़ी अच्छी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, काफ़ी अच्छी चीज़ें देखने को मिलेंगी। ऑलमोस्ट यूट्यूब पे ऐसी चीज़ें कोई नहीं बताता और आपको हमारे चैनल से बिल्कुल फ्री में ये चीज़ें सीखने को मिल रही हैं, तो मतलब मान के चलो कि काफ़ी आप मतलब सीख जाओगे। तो गाइज फटाफट से आईसी को फिक्स करते हैं और उसके बाद अपन देखते हैं जो भी चीज़ें। यहाँ पे वोल्टेज आईडी थर्म पे कोई वोल्टेज नहीं था और बूट कैप पे भी वोल्टेज है वो यहाँ पे 3.1 वोल्टेज एक साइड में और एक साइड में वीपीएच का वोल्टेज मिल रहा था, तो ऐसा नहीं मिलना चाहिए। अभी गाइज मैं आपको बता दूं कि ऐसी कंडीशन में जो फ़ोन होता है ना fake charging पे, उस पर आपको वीपीएच की जो कॉयल होती है उसको भी रिप्लेस करके देखना चाहिए। इसके अलावा बूट कैप होता है उसको आपको चेक करना चाहिए, रिप्लेस करना चाहिए। अगर आपने आईसी चेंज कर दिया फिर भी नहीं मरना तो दोनों को आप चेंज करके देखना चाहिए आपको। इससे भी गाइज़ कई बार fake charging और ऑटो charging की जो प्रॉब्लम है वो देखने को मिलती है। आईडी थर्म को आपको अच्छे से चेक करना चाहिए, बैटरी को आपको रिप्लेस करके देखना चाहिए और डीएमडीपी की जो लाइन होती है उनको भी आपको चेक करना चाहिए। जीआर यहाँ पे ओके होना चाहिए और यहाँ पे वोल्टेज भी ओके होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसी अगर आप चेक कर लेंगे तो गाइज 110% जो भी फॉल्ट होगा वो आप रिपेयर कर लेंगे। तो फाइनली गाइज हमने जो नया आईसी है उसको यहाँ पे ए, मतलब चेंज कर दिया है। तो अपन यहाँ पे इसको अच्छे से चेक करेंगे कि इसके अंदर क्या फॉल्ट आ रहा है, क्या प्रॉब्लम बनी हुई है, जो भी चीज़ें हैं उनको अच्छे से अपन यहाँ पे चेक कर लेंगे। देखिए थोड़ा बोर्ड गर्म है, खैर कोई बात नहीं, जो भी चीज़ें हैं उनको अपन यहाँ पे चेक कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए एक बार अपने आईसी को यहाँ पे चेंज किया तो शॉर्टिंग चेक करना बनता है, शॉर्टिंग को चेक करना चाहिए गाइज किसी भी बोर्ड पे कोई भी काम करने के बाद। तो एक बार अपन यहाँ पे जो शॉर्टिंग है उसको मैं यहाँ पे चेक कर ले रहा हूँ। देखिए ठीक है, इधर से अपन देखेंगे तो यहाँ पर भी ठीक है, ठीक है, ओके कंडीशन यहाँ पे मिल रहा है। आईडी थर्म का जीआर आप, आप यहाँ पे देख सकते हैं। खैर जो भी चीज़ें हैं वो यहाँ पे मुझे ओके लग रही हैं। अभी चेक करवाऊँगा मैं गाइज आपको कि क्या प्रॉब्लम बना हुआ है, बिल्कुल लाइव दिखा रहा हूँ गाइज आपको मैं ये चीज़ें। चलिए एक बार अपन यहाँ पे लगा दे रहे हैं। देखिए विदाउट बैटरी अपन चेक करेंगे, एक बार वोल्टेज हमें चेक करना है ना, एक बार वोल्टेज अपन इसको विदाउट बैटरी के चेक करेंगे। देखिए चार्जर कनेक्ट किया, ठीक है, चार्जर को मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। तो एक बार आईडी और थर्म की जो वोल्टेज है उसको चेक कर ले रहे हैं, उसके बाद आगे की जो भी चीज़ें हैं उनको चेक करेंगे।
चलिए गाइज फटाफट से अपन इसको चेक करते हैं और उसके बाद देखते हैं। देखिए गाइज यहाँ पे देखिए ज़ीरो पॉइंट एट वोल्टेज और एक पे अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो तीन वोल्टेज के आसपास यहाँ पे मिलना चाहिए। ये देखिए गाइज ज़ीरो पॉइंट एट वोल्टेज और यहाँ पे तीन वोल्टेज यहाँ पे मिलना स्टार्ट हो गया, जो कि पहले बिल्कुल जीरो जीरो वोल्टेज यहाँ पे देखने को मिल रहा था, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। ठीक है, अब चलिए बूट कैप पे मैं आपको वोल्टेज चेक करवाता हूँ। पहले विदाउट बैटरी के वीपीएच नहीं बन रहा था, अभी एक बार अपन चेक करेंगे। देखिए अभी भी नहीं बन रहा, कोई बात नहीं, बैटरी लगा के चेक कर लेंगे। लेकिन इधर का वोल्टेज अगर आप देखेंगे तो एक बार मैं आपको बैटरी लगा के चेक करवा देता हूँ। देखिए गाइस बैटरी लगा के आपको ये जो चीज़ें हैं इनको चेक करना चाहिए। कुछ फ़ोन के अंदर ऐसा होता है कि विदाउट बैटरी की वीपीएच भी नहीं बनता ठीक से। देखो गाइस मैंने यहाँ पे फ़ोन को कनेक्ट किया, एम्पियर देखो गाइस, जैसे ही आप यहाँ पे देखिए बैटरी को लगाने के बाद मैंने कनेक्ट किया, देखिए full ampere, high ampere consume कर रहा है, one point one point eight zero ampere ये ले रहा है। इसका मतलब फ़ोन की जो प्रॉब्लम थी fake charging की वो ओके हो गई। चलिए बूट कैप पे मैं आपको एक बार वोल्टेज चेक करवाता हूँ। काफ़ी सारे लोगों को पता ही नहीं है कि बूट कैप पे कितना वोल्टेज क्या आता है। तो देखिए इधर देखिए वीपीएच का वोल्टेज थ्री पॉइंट नाइन वोल्टेज और यहाँ पे देखो zero eight point eight one voltage यहाँ पे देखने को मिल रहा है। देखिए देखो zero eight point four eight ये वोल्टेज यहाँ पे मिलना चाहिए ओके कंडीशन में, जिसको हम एट वोल्टेज ही बोलते हैं गाइस। काफ़ी सारे लोगों ने मैंने video बनाया था तो उसमें बोला था कि आप एट वोल्टेज गलत बोल रहे हो, जीरो एट होता है। तो गाइस इसको एट वोल्ट ही बोला जाता है, ठीक है। खैर कोई बात नहीं, जो भी चीज़ें उनको अपन यहाँ पे चेक किया और मैंने आपको दिखाने की कोशिश की। अभी आप देखना गाइज, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए अभी चार्जर कनेक्ट करूँगा, एम्पियर आप नोट करना, पहले कितना एम्पियर आ रहा था, बिल्कुल जीरो जीरो, ठीक है। देखो लगाया मैंने zero point six zero one point, देखिए eight one point eight zero ampere. और अभी आप देखना ये पूरा दो एम्पियर कंज्यूम करेगा। पहले charging का लोगो आ रहा था, बैटरी भी शो नहीं कर रहा था, ठीक है। ये देखो गाइस दो परसेंट यहाँ पे बैटरी चार्ज है, पहले सिर्फ charging का ऐसे लोगो दिखा रहा था, ठीक है। और अभी आप देख सकते हैं परसेंट भी दिखाना स्टार्ट कर दिया। हाई एम्पियर पे फ़ोन चार्ज हो रहा है, तो कुछ देर अपन यहाँ पे वेट कर लेंगे और उसके बाद गाइज मैं आपको दिखाता हूँ कि फ़ोन के अंदर जो प्रॉब्लम थी वो सोल्व हुई है या फिर नहीं हुई। तो video के साथ आप बने रहिए गाइज। और आपने अभी तक video को लाइक नहीं किया तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको कंटिन्यू मिलता रहे। और गाइज आप हमारे चैनल के video लिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पे आपको ढेर सारे video देखने को मिलेंगे। तो उन video को देख के गाइज आप अपना जो नॉलेज है, आप अपना जो एक्सपीरियंस है उसको इंक्रीज कर सकते हैं और फ्री में काफ़ी कुछ चीज़ें सीख सकते हैं गाइज। काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको वहाँ पे सीखने को मिलेंगी, काफ़ी अच्छी ट्रेसिंग आपको वहाँ पे देखने को मिलेगी। तो उसको जाके एक बार गाइज आप ज़रूर देख लेना गाइज, क्योंकि जो चीज़ें आपको मैं फ्री में बता रहा हूँ ना पूरे यूट्यूब पे गाइज, ये मेरी गारंटी है, आपको कोई भी नहीं बताएगा। आप चेक कर लेना किसी भी चैनल के साथ आप हमारे जो वीडियोज़ हैं उनको कंपेयर कर लेना, आपको खुद देखने को मिलेगा कि हाँ कुछ तो है इस इनकी video में। तो अब अगर आप step by step देखेंगे तो काफ़ी कुछ चीज़ें आपको वहाँ पे सीखने को देखने को मिलेंगी। तो गाइज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोन यहाँ पे हाई एम्पियर, बिल्कुल high ampere two two point one zero ampere ये कंज्यूम कर रहा है। काफ़ी अच्छे से ये फ़ोन चार्ज हो रहा है। तो इस तरीके से गाइज़ आपको किसी भी फ़ोन को ट्रेस करना होता है, एग्जैक्ट जो प्रॉब्लम होती है ना उसी पे आपको काम करना होता है, ठीक है। ऐसे ही आप कभी हीट कर कहीं पर देंगे, कभी कहीं पर भी देंगे, तो ऐसी कंडीशन में गाइज जो फ़ोन है वो बनने की जगह और ज़्यादा बिगड़ जाता है। इस चीज़ों के ऊपर गाइज आपको ध्यान देना है। तो चलिए एक बार अभी मैं आपको चेक करवा देता हूँ कि फ़ोन थोड़ा बहुत चार्ज हुआ है या फिर नहीं हुआ, क्योंकि मतलब कुछ एक मिनट तो हो गई होगी। चलिए देखते हैं एक परसेंट इसका इंक्रीज़ हुआ है या फिर नहीं हुआ। पावर की प्रेस किया, ये लो गाइस दो से तीन हो गया, ठीक है। तो आज का ये video अगर पसंद आए तो video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए गाइस।